हाय एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मैं हूं एक्टर Ram Shankar Singh और आज मैं आपको करा रहा हूं अपने स्टूडियो का टूर। स्टूडियो क्या, ये मेरा एक छोटा सा रूम है जिसको मैंने स्टूडियो में कन्वर्ट कर दिया है। आप में से बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो यूट्यूब पे काम करते हैं या फिर जो एक्टर्स हैं और उन्हें समझ नहीं आता कि लाइटिंग का सेटअप कैसे किया जाए कि हमारे वीडियोस अच्छी बन पाएँ यूट्यूब के लिए, या फिर हमारे जो ऑडिशन वीडियोस होते हैं वो हम अच्छी बना पाएँ। और स्पेस की बहुत कमी होती है। अगर आप मुंबई में रहते हैं तो आपको पता है कि स्पेस कितना ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि यहाँ पर महंगाई इतनी है। अगर आपके पास वन आर के है यानी वन रूम किचन, या आपके पास वन बी एच के है, तो उसमें से एक बेडरूम को आप कैसे कन्वर्ट कर सकते हो ताकि आप उसमें रह भी सको और लाइटिंग्स लगा के अपना स्टूडियो भी बना सको, वो मैं आज आपको दिखाने वाला हूँ। तो जल्दी से वीडियो स्टार्ट करते हैं, टाइम वेस्ट नहीं करते। जैसे कि आप सब देख सकते हो, यहाँ है Madhu. अभी अभी हमारी शादी हुई है और Madhu अब मेरे साथ है। तो हम वीडियोस बना रहे हैं, ऑडिशन वीडियोस भी बना रहे हैं और हमारे यूट्यूब चैनल के लिए भी वीडियोस बना रहे हैं। तो उसके लिए हमने एक छोटा सा बहुत अच्छा सा प्यारा सा सेटअप किया है, वो मैं आपको दिखाना चाहता हूँ। ये देख सकते हैं आप, ये बेसिकली हमारा रूम है, ये हमारा बेडरूम है। तो इस बेडरूम को अभी हमने कन्वर्ट किया है। तो ज़्यादा से ज़्यादा कितना स्क्वायर फीट होगा? सौ सौ स्क्वायर फीट के आसपास का एरिया है।
I don't know.
उसको मैंने कैसे कन्वर्ट किया मैं आपको दिखाता हूँ। देखिए यहाँ पे मंदिर भी है, बेड भी है, ये सारी चीज़ें, ये देखिए। तो ये जो छोटा सा आप सेटअप देख रहे हैं, यहाँ पर एक रिंग लाइट है, ये आप देख रहे हो, ये एक छोटा सा Setup है।
Hi, I'm Rashmi.
तो यहाँ पे आप देखो कपड़े भी रखे हुए हैं, बैग भी रखा है, ये हमारा बेड भी है, लैपटॉप भी है, सारी चीज़ें यहाँ रखी हुई है। सेटअप ये है, यहाँ पे लाइटिंग सेटअप है। एक लाइट हमने यहाँ पे बनाया है प्रॉपर, बहुत ही पावरफुल लाइट लगाई है इसमें। और ये पूरा मैंने घर पे सब बना लिया है, मुझे कहीं बाहर से कुछ खरीदने की ज़रूरत नहीं। कार्डबोर्ड के ज़रिए मैंने बनाया है, सॉफ्ट लाइट किया उसको, क्योंकि जब आप बड़ी लाइट्स लगाते हो ना तो बहुत हार्श हो जाती है वो लाइट्स, तो उसको मैंने ऐसे सॉफ्ट लाइट किया है। एक मैंने यहाँ पे रखा है सेंटर में, ताकि बिल्कुल जो मॉडल एक्टर जो यहाँ पे सामने परफॉर्मेंस कर रही है उनके ऊपर लाइट पड़े स्ट्रेट अवे। सामने से मैंने एक रिंग लाइट लगाई है, तो लेफ़्ट साइड से और ये राइट साइड से दोनों तरफ से लाइट पड़ रही है, लेफ़्ट साइड राइट साइड दोनों तरफ से, और ये सेंटर लाइट यहाँ पे पड़ रही है। आप देख रहे हो पीछे शेडो भी बहुत कम बन रहा है, क्योंकि शेडो को ये लाइट काट रही है यहाँ से। तो ये मैंने यहाँ से सॉफ्ट लाइट एक लगा दी, एक सॉफ्ट लाइट मैंने यहाँ पे लगा दी, एक रिंग लाइट यहाँ पे हो गई, तीन लाइट्स हो गई। अब आपको जो दिखेगा वो सिर्फ इतना दिखेगा ये। तो अब इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि इस रूम में कितनी जगह है और आसपास क्या-क्या चीज़ें रखी हुई है। फ़र्क सिर्फ इससे पड़ता है कि सेंटर में क्या दिख रहा है आपको, फ्रेम के अंदर सारा खेल फ्रेम का है। अब मैं आपको एक छोटा सा करके भी दिखा देता हूँ, यहाँ पे एक वीडियो बना के दिखा देता हूँ। ये देखिए फ्रेम देख सकते हैं आप, क्या दिख रहा है आपको। अब फ्रेम के इस साइड क्या है और इस साइड क्या है, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। फ्रेम में क्या दिख रहा है उससे फ़र्क पड़ता है।
ये देखिए, अब इसको हम थोड़ा सा जूम कर लेते हैं। चलो एक छोटा सा परफॉर्मेंस करके दिखा दो।
Hi, I am Rachna. College में ना हर कोई मुझे सिर्फ आशी की फ्रेंड के नाम से जानता है। जहाँ मुझे देखता है बोलता है वो देखो आशी की फ्रेंड जा रही है। पर मैं क्या करूँ, फ्रेंडशिप में कब मैं आशी की परछाई बन गई।
ओके थैंक यू. तो बेसिकली तो ये एक छोटा सा सीधा सा सच्चा सा एक टूर था आप लोगों के लिए, ताकि आप भी अपने घर में सेटअप कर सको और आपको कभी प्रॉब्लम ना फेस करनी पड़े कि अरे यार हमारे यहाँ तो स्पेस ही नहीं है, हम कैसे बनाएं। मुंबई में एक्चुअली स्पेस की बहुत जगह की शॉर्टेज होती है। मुंबई में एक्चुअली जगह जगह की बहुत शॉर्टेज होती है।
प्रॉब्लम होती है,
तो आपके पास जितनी लाइटिंग है, जितना जितनी जगह है, आप जितनी छोटी छोटी लाइटिंग के साथ अपना सेटअप बना सको आप बना लो। दुआ ले दे।
<laughs>
तो मुंबई में एक्चुअली स्पेस की बहुत ज़्यादा कमी है और जैसे मैंने आपको बताया, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप अपने रूम के अंदर ही एक छोटा सा स्पेस बना के ऐसी लाइटिंग्स की एडजस्टमेंट करके अच्छा सा एक स्टूडियो बना सकते हो। देखो अभी आप क्या देख पा रहे हो, यही हमारा फ्रेम है।
ये और बैकग्राउंड।
हाँ, ये हमारा फ्रेम है। अब यहाँ पे हम जो भी करेंगे, हमारी ऑडिशन वीडियो ऐसी बनेगी, हमारी यूट्यूब वीडियोस ऐसी बनेगी। तो आसपास क्या रखा हुआ उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कभी भी आप ये मत सोचिए कि हमारे पास इस चीज़ की कमी है, जगह नहीं है, लाइटिंग्स नहीं है, बड़े बड़े इक्विपमेंट्स नहीं है, तो क्या हम वीडियो बना सकते हैं? आप ऑफकोर्स बना सकते हो, आपको बिल्कुल भी परेशान होने की ज़रूरत नहीं है।
उन लोग को प्रॉब्लम होती है जो जो न्यू न्यू शिफ्ट हुए होते हैं मुंबई, पीजी में रह रहे होते हैं, हॉस्टल्स में रह रहे होते हैं, उनको बहुत ज़्यादा ये इशू आ रहा होता है कि जगह नहीं है, कहाँ बनाए ऑडिशन, कहाँ बनाए।
हम्म हम्म
तो ये एक बहुत अच्छा उपाय है।
ठीक है, तो मैं आपको एक छोटी क्लिपिंग भी दिखा दूंगा कि इससे पहले Madhu क्या वीडियो बना रही थी और कहाँ कहाँ पे फंबल हुआ था, ताकि आप लोग भी एंजॉय कर सको। चलो मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय।